Happy healthy wealthy times. आज मैंने बनाई है Chana Saag Ki Chutney. Chutney तो आपने बहुत तरीके की खाई होगी, लेकिन Chana Saag Ki Chutney आपने नहीं खाई होगी। और अगर आपने खाई है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं कि इस chutney को मैंने किस तरीके से बनाया है। Chana Saag Ki Chutney बनाने के लिए हमें चाहिए चने का साग। तो यहाँ पर मैंने छत पे अपने गमले में चने का साग उगाया है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि इसको आप मैंने कैसे उगाया है तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको तोड़ लेंगे। अगर आपके पास मार्केट में मिलने वाला चना का साग है तो वो भी आप ले सकते हैं। इसी तरीके से चने का साग काट के हम एक बर्तन में रखते जाएंगे। जितने साग का chutney बनाना है उतना साग मैंने तोड़ लिया है और अब हम chutney बनाएंगे। Chutney बनाने के लिए मैंने चने का साग लिया है और यहाँ पे ली है मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती। ज़्यादा नहीं लेना है, बस थोड़ा सा ही लेना है। एक हरी मिर्च डालेंगे और तीन लहसुन की कली। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को धो लिया है और अब हम क्या करेंगे कि इसको काट लेंगे। ऐसे भी आप पीस सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको काट के पीसेंगे तो chutney जो है वो जल्दी से पीस जाएगा। तो इसको पहले हम काट लेते हैं। कैंची से या फिर चाकू से हम साग को और धनिया पत्ती को काट लेंगे। साग को और धनिया पत्ती को काटने के बाद हम इसको डाल देंगे एक मिक्सी के जार में। मिर्च को भी तोड़ के डाल देंगे, लहसुन की कली, स्वादानुसार नमक और लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून नींबू का रस। जार का ढक्कन बंद कर लेंगे और chutney को पीस लेंगे।
Chutney को पीसते टाइम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने chutney को पीस लिया है। इसी तरीके का पीसना है महीन। Chutney बनके रेडी है, इसको निकाल लेंगे एक बोल में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.